Hello friends, welcome back to my channel. आज की वीडियो में हम कॉलर नेक ड्रेस की कटिंग करेंगे। तो ये देखिए, ये हमारा मेन फैब्रिक है, ये कैटलॉग पीस है। तो इसके अंदर ये देखिए, इस तरह से ये प्रिंटेड ड्रेस है। तो इसके अंदर फ्रंट, बैक और स्लीव्स इस तरह से अटैच है कि हमको ये सब पार्ट सबसे पहले तो अलग करना है। फ्रंट हम अलग कर लेंगे, बैक को अलग करेंगे, दोनों स्लीव्स का कपड़ा हम अलग कर लेंगे और उसके बाद हम इस ड्रेस की कटिंग करेंगे। तो ये देखिए, इसमें हमको अस्तर यूज़ करना है। ये दो मीटर का अस्तर है। अस्तर को हमने इस तरह से बिछा लिया, बंद बाजू मेरी साइड से है। और ये देखिए, इसके अंदर हम अस्तर की जो लेंथ है ये हम पूरी रख लेंगे। हम जब टॉप की लेंथ अस्तर होता है तो टॉप की लेंथ हम मेन फैब्रिक के अंदर देखते हैं। अस्तर हम अस्तर में हम पूरी लेंथ रख लेंगे। तो ये देखिए, यहाँ पर हम कॉलर नेक के हिसाब से ड्रेस की कटिंग करेंगे। तो यहाँ पर बॉडी मेजरमेंट से चौदह इंच का तैयार शोल्डर चाहिए। तो हम यहाँ पर सात इंच हमारा आधा होता है चौदह का, तो हम उसके अंदर आधा इंच प्लस कर कर साढ़े सात इंच पे हम शोल्डर की मार्किंग करेंगे। यहाँ पर चेस्ट थर्टी वन इंच की चेस्ट है तो हम उसका चौथा भाग कर लेंगे, पौने आठ होता है, उसमें हम दो इंच प्लस करेंगे। और यहाँ पर हम शोल्डर का जो डाउन है वो पौन इंच लगाएंगे, क्योंकि यहाँ पर हमको कॉलर लगानी है इसलिए। ये देखिए, यहाँ पर हम चेस्ट का चौथा भाग प्लस दो इंच पे मार्किंग कर रहे हैं। यहाँ पर अट्ठाईस इंच की कमर की फिटिंग है तो उसका चौथा भाग करेंगे और वहाँ पर डेढ़ इंच हम प्लस कर लेंगे। हिप साइज़ थर्टी फोर इंच है, उसका चौथा भाग आता है साढ़े आठ इंच, उसमें हम डेढ़ इंच प्लस करेंगे। और यहाँ पर हम दामन से डेढ़ इंच एक्स्ट्रा ले लेंगे। बाईस इंच का हमारा दामन है तो हम यहाँ पर उसका आधा होता है ग्यारह, तो हम साढ़े बारह इंच पे यहाँ पर मार्किंग कर रहे हैं। और इन निशानों को हम एक दूसरे से मिलाते हुए इस तरह से मार्किंग कर रहे हैं। और ये देखिए, नीचे से हम दामन में आधा इंच ऊपर की तरफ में क्रॉस मार्किंग करते हैं। और कॉलर नेक में इस तरह से हम आर्म होल की आर्म होल का हम यहाँ पर इस तरह से शेप लगाएंगे। और यहाँ पर हम पौन इंच का डाउन देते हुए हम यहाँ पर शोल्डर को डाउन करेंगे। और ये देखिए, इस तरह से हम यहाँ पर अस्तर की कटिंग कर रहे हैं। यहाँ पर हम आधा इंच कॉर्नर से थोड़ा ऊपर उठा लेंगे।
कॉलर नेक में इसी तरह से हमको आर्म होल का शेप देना है। ये देखिए, ये हमारा मेन फैब्रिक है, ये इस तरह से है। फ्रंट में हमारा यहाँ पर नेक पर डिज़ाइन है, ये देखिए इस तरह से। और स्लीव्स भी इस तरह से अटैच है कि हमको सबसे पहले स्लीव्स को भी अलग करना होगा। और ये देखिए, ये इस तरह से ये फ्रंट है। फ्रंट के सामने में इसको बेल्ट पट्टी आई है। ये बैक साइड है, बैक साइड में दामन में डिज़ाइन आएगी, फ्रंट में भी दामन में डिज़ाइन आएगी। ये इस तरह से कुछ कैटलॉग पीस है। तो हम सबसे पहले तो इनको अलग कर लेंगे। ये देखिए, ये हम स्लीव्स का कपड़ा और बैक साइड का कपड़ा हम हटा लेंगे एक दूसरे के साथ से। ये देखिए, इस तरह से ये फ्रंट और बैक की स्लीव्स है, इसको हम हटा देते हैं। अब हम फ्रंट और बैक, अब हम हमारा जो फ्रंट और बैक है इसको अलग कर लेंगे। तो ये देखिए, ये हमारा फ्रंट है। फ्रंट की हम पहले तो लेंथ देख लेंगे और उस हिसाब से उसकी कटिंग करेंगे। ये देखिए, ये हो गया हमारा फ्रंट और बैक का मेन जो फैब्रिक है वो अलग हो गया। अब हम इसमें कपड़े की डिज़ाइन देखते हुए कपड़े की घड़ी करेंगे। तो ये देखिए, ये दामन में डिज़ाइन आने वाली है बैक साइड में, और जो इसका जो डिज़ाइन है इसको सेंटर में रखते हुए हम इस तरह से कपड़े की घड़ी करेंगे। इसी के ऊपर हम इस तरह से फ्रंट पार्ट बिछा लेंगे। ये देखिए, और हमारी जो ये सेंटर की पट्टी है, नेक के ऊपर सेंटर में इसकी पट्टी जो है, इसको हम बराबर से सेंटर में लगाते हुए इस कपड़े को एक दूसरे के ऊपर बिछा लेंगे।
कपड़े को हमको बहुत ही अच्छे से रखना है। और ये देखिए फ्रंट पार्ट के ऊपर इस तरह से पाइपिंग लगी हुई है, लेकिन वो पाइपिंग में फिनिशिंग नहीं है तो हम इस पाइपिंग को खोल लेंगे और फिर हम दामन सिलने के बाद इस पाइपिंग को हम ऊपर से अटैच कर लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से हम इसको रख लेंगे। हमारी जो डिज़ाइन है फ्रंट और बैक साइड की दामन की डिज़ाइन है, उसको हम बहुत ही अच्छे से एक दूसरे के ऊपर रख लेंगे ताकि डिज़ाइन हमारा ड्रेस सिलने के बाद वो जो डिज़ाइन है वो फ्रंट और बैक की एक ही साइज़ में आनी चाहिए, कम ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। ये देखिए अब यहाँ पर हम ड्रेस की लेंथ को चेक कर लेंगे। हमारा अस्तर अगर कम भी है तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि हम इसकी लेंथ जो है वो मेन फैब्रिक के अंदर कवर करते हैं। अस्तर हम जितना होता है उतना हम रख लेते हैं। और ये देखिए इस तरह से हमने मेन फैब्रिक के ऊपर अस्तर को बिछा लिया, क्योंकि हमने अस्तर बहुत ही कट टू कट कट किया हुआ है, तो उसी के ऊपर हम रखते हुए मेन फैब्रिक को कट कर लेंगे। और इसके अंदर हमको गले के ऊपर जो पट्टी थी उसका कोई इशू नहीं आया, क्योंकि वो पट्टी बराबर से हमारी लेंथ को कवर करते हुए वो पट्टी आ गई। ये देखिए इस तरह से गले के ऊपर भी पट्टी हमारी सही से आ गई और दामन भी हमारा बराबर डिज़ाइन को कवर करते हुए सेंटर में हमारी डिज़ाइन भी आ गई। ये देखिए ये हो गया हमारा फ्रंट और बैक जो मेन फैब्रिक है वो भी कट हो गया। अब हम इस स्लीव्स के कपड़े को जो हमने हटाया था उसको हम देख लेते हैं। तो ये देखिए फ्रंट और बैक इस तरह से उसकी स्लीव्स एक दूसरे के साथ, स्लीव्स की जो पट्टी की डिज़ाइन है वो एक दूसरे के साथ अटैच है इस तरह से। तो हम पहले तो इस डिज़ाइन को छोड़ते हुए हम हमारी स्लीव्स की 10 इंच की लेंथ है उसको देख लेंगे, क्योंकि हमको स्लीव्स में कट का एक कट लगाना है, तो उस हिसाब से हम इस पट्टी को ऊपर से अटैच करते हुए कट की डिज़ाइन तैयार करेंगे। इसलिए हम पट्टी को हटाते हुए हमारी स्लीव्स की लेंथ देख रहे हैं, उसमें हम डेढ़ इंच प्लस कर लेंगे और इस तरह से स्लीव्स का शेप दे देंगे। और हम पहले पहले पट्टी को हटा लेंगे और स्लीव्स की कटिंग कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से। फ्रेंड्स, आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक करें। कोई सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें। और आपके फ्रेंड्स और फैमिली में जो ये स्टिचिंग का काम करते हैं उनके साथ ये वीडियो ज़रूर शेयर करें।
तो ये देखिए, यहाँ पर हमने इस पट्टी को भी अलग कर लिया कि हमारे दोनों साइड की पट्टी हमारी ये निकल कर तैयार हो गई और ये हमारी स्लीव्स भी कट कर तैयार है। इसका हम फ्रंट का शेप कट कर लेंगे इस तरह से। ये हो गया हमारा पूरा ड्रेस की कटिंग। और हमको कॉलर बनाना है तो इस कपड़े में हम कॉलर ने कट कर लेंगे। Thanks for watching, bye.